सर्वमंगल मंगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमस्तुते। सिद्धि गंधर्व सिद्ध गंधर्व जक्षादैर सूरैरमरैरपि सेव्यमाना सदा भूयात सिद्धिदा सिद्धिदायिनी। पाँच बजकर एक मिनट से पाँच बजकर उनचास मिनट के बीच यह संधि पूजा का समय निर्धारित किया गया है। इस विजयादशमी का बड़ा ही महत्व शास्त्रों में कहा गया है। कोई भी कार्य आज आरंभ कर सकते हैं आप।
आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Live Cities में और मैं हूं आपके साथ रिया। आज हमारे साथ आचार्य गोखलेश्वर शास्त्री जी मौजूद हैं और हम शास्त्री जी से जानने वाले हैं कि नवरात्रि के नौवें दिन यानी कि जिस दिन maa siddhidatri की पूजा अर्चना की जाती है उस दिन का क्या विशेष महत्व है, भक्त किस तरीके से माता की आराधना करें। तो आचार्य जी, सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत स्वागत है।
राधे राधे, जय माता दी। सर्व मंगल मंगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमस्तुते। सर्वाबाधा विनिर्मुक्तो धन धान्य सुता निवितः मनुष्यो मत प्रसादेन भविष्यति न संशय।
जी,
सभी भक्तों का कल्याण हो नवरात्र में।
अगर हम बात करें माँ दुर्गा के नौवें स्वरूप maa siddhidatri की, इस दिन भक्त माता को प्रसन्न करने के लिए क्या कुछ कर सकते हैं, पूजा की विधि क्या है, क्योंकि इस दिन अंतिम दिन होता है माता की आराधना करने का, तो इस दिन किस तरीके से भक्त जो है खास दिन के तौर पर इस आराधना कर सकते हैं माँ का।
आज नवम दिवस है और नवरात्र, शारदीय नवरात्र पूर्णता पूर्णता की ओर अग्रसर है।
जी। जी।
आज सिद्धिदात्री माँ के कृपा से सिद्धियों की प्राप्ति होने वाली है।
जी।
तो आज बहुत ही उत्साहपूर्वक प्रातः काल से ही जिस तरह से संयम से रहते आए हैं, अपना आहार व्यवहार विचार को एकाग्र करके पवित्र करके स्नान आदि करके विराजें और पंचदेव पूजन आदि करने के पश्चात सिद्धिदात्री माँ का ध्यान करें। सिद्धि गंधर्व सिद्ध गंधर्व जक्षादैर सूरैरमरैरपि सेव्यमाना सदा भूयात सिद्धिदा सिद्धिदायिनी। इस मंत्र से ध्यान करें माँ का और फिर पूजन आरंभ करें। पूजन आदि करके बीज मंत्र इनका है ओम ऐं ह्रीं क्लीं सिद्धिदाय नमः। इस मंत्र का जप भी करें और माँ को प्रसन्न करने का प्रयास करें।
अगर इसमें मैं एक चीज़ जानना चाहूँगी कि त्रिरात्रि व्रत नवरात्रि में किस दिन है?
त्रिरात्रि नवरात्र के अंतर्गत सप्तमी तिथि से आरंभ हो जाती हैं और इस बार 21 अक्टूबर 2023 को सप्तमी रात्रि के सात बजकर सत्ताईस मिनट तक है।
जी। जी। जी।
इसके उपरांत अष्टमी तिथि का प्रवेश हो रहा है। अष्टमी तिथि में निशा पूजा का विधान है।
जी।
शनिवार के रात्रि में पांडालों में पत्रिका प्रवेशन के साथ देवी की स्थापना हो जाएंगी और आज ही पट खुल जाएंगे और निशा पूजा भी आज ही के रात्रि में हो जाएगी। यह तो प्रथम दिवस हो गया त्रिरात्रि में।
जी।
द्वितीय दिवस 22 तारीख 22 अक्टूबर 2023 को महाअष्टमी का व्रत होगा।
जी।
महाअष्टमी का व्रत नवमी मिला हुआ ही करना चाहिए। व्रत एवं पूजन 22 अक्टूबर रविवार को ही किया जाएगा। आज ही अष्टमी और नवमी की संधि पूजा, इसका बड़ा अच्छा विधान है और बहुत प्रभावकारी पूजा है।
जी।
जिस समय अष्टमी तिथि का अंत हो रहा हो और नवमी प्रवेश कर रहा हो, वह जो संधि का समय है वह समय इस बार है पाँच बजकर एक मिनट संध्या काल में।
जी।
पाँच बजकर एक मिनट से पाँच बजकर उनचास मिनट के बीच यह संधि पूजा का समय निर्धारित किया गया है।
जी।
इस समय अष्टमी और नवमी का संधि पूजा लोग करें और रात्रि में जागरण करें। जागरण का बड़ा अच्छा विधान है, इसका बहुत ही पवित्र पुण्य मिलने वाला है। और फिर 23 अक्टूबर 2023 सोमवार को महानवमी का मान होगा और पूर्ण नवरात्रि व्रत के समापन का हवन पूजन आदि नवमी तिथि पर्यंत, जब तक नवमी है, यानी सोमवार को 23 तारीख को नवमी दिन में तीन बजकर दस मिनट तक है, तो तीन बजकर दस मिनट पर्यंत हवन आदि का कार्य किया जाएगा।
जी। जी।
इसके पश्चात ही आज ही संजोग बड़ा सुंदर मिल रहा है कि दसवीं तिथि और श्रवण नक्षत्र का योग तीन बजकर दस मिनट के बाद मिल रहा है, तो विजयादशमी अपराजिता पूजन और विजयादशमी के लिए यात्रा भी आज ही बड़ा सुंदर है, तो आज ही विजयादशमी भी मना लिया जाएगा।
विजयादशमी में भी कहा जाता है कि दसों द्वार खुल जाता है, इसका महत्व क्या होता है?
विजयादशमी सर्व दिग यात्रा के लिए विहित है।
जी।
विजयादशमी में कोई अलग से और यात्रा देखने की आवश्यकता ही नहीं है।
को नहीं मिल।
और इस, इस विजयादशमी का बड़ा ही महत्व शास्त्रों में कहा गया है। कोई भी कार्य आज आरंभ कर सकते हैं आप।
जी।
आप व्यापार आरंभ करें, कहीं यात्रा नवीन कार्यों के लिए जाना चाहते हैं वहाँ जाएं, आपका बड़ा ही शुभ होगा। और इसी के साथ नवरात्र का विसर्जन होगा। माँ का जो गमन है, जाने का है, वह जाने का वाहन जो इनका इस बार है, शशि सूर्य दिने जदि सा विजया, महिषा गमने रुज शोक करा।
जी।
शनि भौम दिने जदि सा विजया, चरणायुधयान करी विकला। बुध शुक्र दिने जदि सा विजया, गजवाहन गासुव वृष्टि करा। सुरराज गुरौ जदि सा विजया, नरवाहन गासुव सौख्य करा।
जी।
इन सूत्रों के अंतर्गत प्रथम सूत्र माँ का गमन जो हो रहा है सोमवार को, तो शशि सूर्य दिने जदि सा विजया महिषा गमने, महिष पर बैठकर यानी भैंसे पर बैठकर माँ जा रही है, यह संसार वासियों के लिए अच्छा नहीं।
जी। तो जी।
रुज शोक करा, यह फल अच्छा नहीं है। और बाकी ध्यान और श्रद्धा पूर्वक भक्ति करे माँ का, सभी भक्तों का कल्याण हो। यह शारदीय नवरात्र भारतवर्ष ही नहीं अपितु पूरे विश्व में सभी सनातन धर्मावलंबी बड़े ही भाव और पवित्र भाव से करते हैं। माँ भगवती आदि शक्ति जगदम्बा सभी का कल्याण करें, सभी के घर में अष्टविध लक्ष्मी आवे और सभी का संसार आनंद पूर्वक चले। राधे राधे, जय माता दी।
तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद है जो आपने जानकारी दी है नवरात्रि के नौ दिनों के बारे में, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। माँ सिद्धिदात्री के बारे में भी आपने बताया, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
राधे राधे, जय माता दी। सभी भक्तों का कल्याण होवे।
तो आपने आचार्य जी को सुना कि माँ दुर्गा की नौवें स्वरूप माँ सिद्धिदात्री के बारे में पूरी जानकारी दी है, पूजा अर्चना कैसे करना है, हवन के बारे में भी बताया, माँ की विदाई किस वाहन पर हो रही है उसके बारे में भी आचार्य जी ने बताया। इस विषय में आप क्या सोचते हैं हमें कमेंट कर ज़रूर बताएं। चैनल को सब्सक्राइब कर ले, Facebook पेज को लाइक कर ले। वीडियो देखने के लिए आपका शुक्रिया।